Hello and welcome to loveneesh sirkiclass. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet, worksheet नंबर 27, जो कि कक्षा सातवीं के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है विज्ञान विषय से और इसमें हम प्राणियों में पोषण पाठ को कंटिन्यू करते हुए उसकी रिवीजन को जारी रखेंगे। तो चलिए समझते हैं मेरे साथ और पाठ प्राणियों में पोषण की रिवीजन करते हैं, उसको एक बार दोहराते हैं। तो देखिए, इस पाठ में अभी तक हमने सीखा, क्या सीखा? मंड यानी स्टार्च की तरह कार्बोहाइड्रेट का पाचन भी मुख से ही यानी मुंह में से ही प्रारंभ हो जाता है, शुरू हो जाता है। प्रोटीन का पाचन अमाशय में प्रारंभ होता है, याद रखना। स्टार्च यानी मंड का जो पाचन है, कार्बोहाइड्रेट का पाचन है, वो मुख से, प्रोटीन का पाचन अमाशय से प्रारंभ होता है। यकृत यानी लीवर द्वारा स्रावित पित्त, अग्नाशय द्वारा अग्न्याशयिक रस स्राव और क्षुद्रांत भित्ति छोटी आंत की दीवार द्वारा स्रावित पाचक रस की क्रिया से भोजन के सभी घटकों का पाचन क्षुद्रांत में पूरा हो जाता है। यानी इतने सारी जगह से वो चलता हुआ, पाचित होता हुआ, जो पूरा जो पाचन है वो क्षुद्रांत में आके पूरा होता है। फिर पचा हुआ भोजन छोटी आंत में रक्त वाहिकाओं द्वारा अवशोषित हो-, होता है। जो पका पचा हुआ भोजन होता है ना, वो रक्त वाहिकाओं द्वारा अब्जॉर्ब कर लिया जाता है, अवशोषित कर लिया जाता है। फिर अगला पॉइंट है, जल एवं कुछ लवण बड़ी आंत यानी बृहदांत्र में अवशोषित होते हैं। जल और कुछ अन्य लवण बड़ी आंत में अवशोषित होते हैं। अवशोषित पदार्थ शरीर के विभिन्न भागों को स्थानांतरित कर दिए जाते हैं, यानी जो भी अवशोषित पदार्थ है वो अलग-अलग शरीर के विभिन्न भागों में स्थानांतरित कर दिया जाता है उनको। फिर अपचित अपशिष्ट जिनका अवशोषण नहीं होता, यानी भोजन का एक ऐसा भाग भी है जो कि अपचित रह जाता है, अपशिष्ट के रूप में होता है वो, उनका अवशोषण नहीं होता। तो मल के रूप में गुदा, गुदा द्वारा शरीर के बाहर इसको निकाल दिया जाता है, यानी मल के रूप में उसको गुदा के द्वारा शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। अब आप समझ गए कि पाचन प्रक्रिया कैसे होती है। फिर अगला पॉइंट है, गाय, भैंस एवं हिरण जैसे घास खाने वाले जंतु रोमंथी यानी कि रूमिनेंट कहलाते हैं। आपको पता है ना, वो जुगाली करते हैं।
वे पत्तियों का अंतर्ग्रहण तीव्रता से करके उन्हें निगल लेते हैं, यानी वे पत्तियाँ जो क्या करते हैं जल्दी जल्दी उन्हें चबा के निगल लेते हैं तथा रुमेन में भंडारित कर लेते हैं। रुमेन क्या होता है? उनकी पेट की थैली के पास एक और भाग होता है जिसको रुमेन कहते हैं, उसमें इस भोजन को वो इकट्ठा कर लेते हैं। कुछ अंतराल के बाद भोजन जो है पुनः मुख में आ जाता है और पशु उसे धीरे धीरे चबाते रहते हैं। अब आपको समझ में आया कि ये गाय, भैंस, हिरन जैसे जो पशु हैं वो सारे टाइम मुंह क्यों चलाते रहते हैं, जुगाली क्यों करते रहते हैं, इसीलिए। फिर आखिरी जो पॉइंट है वो है अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण पादाभ की सहायता से होता है तथा इसका पाचन खाद्यधानी में होता है। यानी अमीबा में जो भोजन होगा उसका अंतर्ग्रहण कैसे होगा? पादाभ। मैंने समझाया था ना, ये कृत्रिम हाथ जैसा होता है, जैसे कोई हाथ का टुकड़ा हो, है ना, ऐसे वो निकलता रहता है और खाद्यधानी में जो है फिर इसका पाचन पूरा हो जाता है। तो चलिए अब हम चल रहे हैं आसान से प्रश्नोत्तर पर। देखो पहला प्रश्न है कि तालिका से उपयुक्त विकल्प का चयन कर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यहाँ पर एक आपकी हेल्प के लिए कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं जिनको, जिनके माध्यम से आपको जो नीचे लिखे गए फिलिंग द ब्लैंक्स हैं उनको आपको पूरा करना है, ठीक है। लेकिन वर्ड हमें इस हेल्प बॉक्स से ही चुनना है। तो सबसे पहले है कि पाचन तंत्र का वह भाग जो पित्त रस को स्रावित करता है, यानी जहाँ से पित्त रस निकलता है, तो वो है यकृत, हमारा लिवर। तो आप यहाँ पे लिख दोगे यकृत। फिर इसके बाद है पाचन यहाँ पूर्ण होता है। पाचन कहाँ पर पूर्ण हो जाता है? अभी अभी ऊपर हमने समझा था, वो है क्षुद्रांत। क्षुद्रांत, आपको यहाँ पे भी लिख देता हूँ अलग से, क्षुद्रांत। फिर थर्ड है इस भाग से मल बाहर निकाल दिया जाता है, यानी जो बिना पचा भोजन होता है वो इस कौन से भाग से मल के रूप में बाहर निकाल दिया जाता है, वो है गुदा। तो आप यहाँ पे लिखेंगे गुदा, ऐसे। और फिर चौथा है वह अंग जिससे अमीबा अपना भोजन पचाता है, वो है खाद्यधानी। तो आप इसको ऐसे लिखेंगे खाद्यधानी, ठीक है, खाद्यधानी जिसमें अमीबा अपना भोजन पचाता है। फिर इसके बाद है दूसरा प्रश्न, सही कथन के लिए टी और असत्य कथन के लिए एफ का निशान लगाएं। स्टार्च का पाचन अमाशय में शुरू होता है, बताइए ऊपर हमने पढ़ा है अमाशय में शुरू होता है, तो ये है फॉल्स, एफ, क्योंकि उसका पाचन मुख में ही शुरू हो जाता है। दूसरा है घास खाने वाले जंतु जैसे गाय, भैंस और हिरन जुगाली करने वाले कहलाते हैं, ट्रू, तो आप इसको कर दोगे ट्रू, टी।
फिर है अमीबा में कृत्रिम पाव को स्यूडोपोडिया के रूप में जाना जाता है, ये भी बिल्कुल सही है, तो आप टी को राइट करोगे। और सबसे आखिरी में अग्नाशय पित्त का, पित्त का स्राव करता है, तो ये गलत है क्योंकि अग्नाशय जो पित्त का स्राव नहीं करता, वो जो है दूसरा भी ऊपर हमने नाम उसका पढ़ा था तो उसका स्राव वो करता है। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है तो इस चैनल और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और टेलीग्राम ऐप पर हमारा चैनल ज्वाइन करना ना भूलें, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लेकिन याद रखें, घर से बाहर निकलते समय मास्क अवश्य लगाएं और जब भी आपकी बारी आए कोरोना का टीकाकरण ज़रूर करवाएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।